तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जय जोहार, नमस्कार। शुरुआत करते हैं, 23 जनवरी है आज, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। चलिए देखिए पहला प्रश्न। देखिए, राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए छत्तीसगढ़ से कितने बच्चों का चयन हुआ है? ऑप्शन को देखिएगा यहाँ पर। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है 5। ध्यान दीजिएगा 5। याद रखना है दोस्तों कि भारतीय बाल कल्याण परिषद राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए देश के 56 बच्चों को जो है, है ना, चयनित किया गया है, 56 बच्चों का। और इसमें छत्तीसगढ़ राज्य के भी 5 बच्चों का चयन जो है वीरता पुरस्कार के लिए हुआ है। ध्यान देना है। राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए चयनित बच्चों में रायपुर की उन्नति शर्मा, गरियाबंद के राहुल पटेल, धमतरी की जानवी राजपूत, बेमेतरा के सीताराम यादव और कोरबा के अमन ज्योति जाहिरे शामिल है। ध्यान दीजिएगा। याद रखना है कि राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार हर साल 26 जनवरी को बहादुर बच्चों को दिया जाता है और उन्नीस सौ सत्तावन से दोस्तों इस पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। ओके, ध्यान दीजिएगा ये सब पॉइंट को। चलिए ये है अगला प्रश्न देखिएगा। दिल्ली की इंडिया गेट की तर्ज पर किस क्षेत्र के आमागुड़ा में अमर वाटिका बनाया जा रहा है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है जगदलपुर। ध्यान दीजिएगा जगदलपुर। याद रखना है दोस्तों कि दिल्ली की इंडिया गेट की तर्ज पर जगदलपुर के आमागुड़ा चौक में अमर वाटिका बनाया जा रहा है। याद रखना है कि बस्तर में शांति व सुरक्षा के लिए नक्सल मोर्चे पर तैनात रहे शहीद जवानों की याद में पुलिस प्रशासन जगदलपुर द्वारा इसे तैयार किया जा रहा है। याद रखना है कि इस अमर वाटिका के स्मारक पिलर में लगभग 11,000 शहीद जवानों के नाम, जन्म, शहादत तिथि अंकित किए जाएंगे, याद रखिएगा। और ये है कि 26 जनवरी को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल इनका जो है लोकार्पण करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों शहीद जवान के परिजन आकर जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित कर सकेंगे। ध्यान दीजिएगा, है ना, किस क्षेत्र में बनाया गया है, इम्पोर्टेंट है। ओके, देखिए अगला प्रश्न। देखिए, देश में किसी विश्वविद्यालय द्वारा संचालित किया जाने वाला प्रथम मिलेट कैफे है ना किस कृषि विश्वविद्यालय में खोला गया है? तो इम्पोर्टेंट प्रश्न है मिलेट वाला, ध्यान दीजिएगा, कोई ना कोई प्रश्न आएगा ही, कुछ ना कुछ एक ना एक प्रश्न आएगा ही पीएससी में, ध्यान दीजिएगा। देखिए इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर है, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय। ध्यान दीजिएगा, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय। याद रखना है दोस्तों कि छत्तीसगढ़ के कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने रायपुर के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय परिसर में नवनिर्मित मिलेट कैफे का जो है लोकार्पण किया है। और इस मिलेट कैफे में वही है कोदो, कुटकी, रागी तथा अन्य लघु धान्य फसलों से निर्मित विविध व्यंजन व इससे निर्मित छत्तीसगढ़ के पारंपरिक व्यंजन ठेठरी, खुरमी, अरसा, चाकोली, सेवई, पीड़िया आदि आम जनता के लिए उपलब्ध रहेंगे।
ध्यान दीजिएगा कि यह देश में किसी विश्वविद्यालय द्वारा संचालित किया जाने वाला प्रथम मिलेट कैफ़े होगा, याद रखना है। और इस मिलेट कैफ़े का जो संचालन है कृषि विज्ञान केंद्र रायपुर द्वारा किया जाएगा और यहाँ विभिन्न महिला स्व सहायता समूहों द्वारा निर्मित लघु, देखिएगा, लघु धान्य व्यंजनों का विक्रय किया जाएगा। ध्यान दीजिएगा। देखिए, याद रखना है दोस्तों कि लघु धान्य फसलों की पोषकता तथा स्वास्थ्यप्रद मूल्यों को दृष्टिगत रखते हुए संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा इसके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2023 को मिलेट वर्ष घोषित किया गया है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि छत्तीसगढ़ का पहला मिलेट कैफ़े रायगढ़ में खुला है, इम्पोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए देखिए, छत्तीसगढ़ में अब तक कितने गांव नक्सल प्रभाव से मुक्त किए जा चुके हैं? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पाँच सौ नवासी। ध्यान देना है पाँच सौ नवासी। याद रखिएगा दोस्तों कि चार सालों में छत्तीसगढ़ में नक्सल घटनाओं में साठ फीसदी की कमी आई है और अब तक राज्य के पाँच सौ नवासी गांव जो है नक्सल प्रभाव से मुक्त किए जा चुके हैं। ध्यान दीजिएगा, है ना। चलिए देखिए, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से किस स्टेडियम में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला गया है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ई है शहीद वीर नारायण सिंह। ध्यान रखना है शहीद वीर नारायण सिंह स्टेडियम। देखिए, छत्तीसगढ़ से किसे ब्राज़ील सरकार की ओर से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है प्रशांत बनर्जी। ध्यान दीजिएगा प्रशांत बनर्जी। देखिए, निम्नलिखित में से किस जिले के डोंगरी गुफा में देवी रानी माई विराजित है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है कांकेर। ध्यान दीजिएगा कांकेर। के वर्तमान खरीफ मार्केटिंग सीजन के एम एस में सेंट्रल पूल में सबसे अधिक धान जमा कराने वाली छत्तीसगढ़ देश का कौन सा राज्य बन गया है? ऑप्शन है यहाँ पर देखिएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है दूसरा। ध्यान दीजिएगा दूसरा। ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है दोस्तों, इस प्रश्न का जवाब आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। निम्नलिखित में से किस जिले के बरगांव चार भाटा में मुगलकालीन सिक्के मिले हैं? ऑप्शन को देखिएगा और कमेंट्स में इसका जवाब आप लोग दीजिएगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही है दोस्तों, है ना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल से आप ज्वाइन है ना हो सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों अगर आप इसका जो है पीडीएफ चाहिए, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।